हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे lens equation. ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो बच्चों दस जैसे हमारे पास एक कन्वेक्स लेंस है, इसमें ऑब्जेक्ट ओ पॉइंट पे है और इमेज जो है वो आई पॉइंट के ऊपर है। और ये जो पॉइंट है, पॉइंट ओ और पॉइंट आई, ये दोनों पॉइंट एक्सियल पॉइंट पे है। अगर आपका ऑब्जेक्ट एक्सियल पॉइंट पे है, एक्सिस के ऊपर है, इसको बोलते हैं एक्सियल लाइन, तो तो जो इमेज है वो भी एक्सियल पॉइंट पे ही बनेगी। तो देखो बच्चों, इसमें हम क्या करेंगे, ये ये जो मतलब इस पॉइंट ऑब्जेक्ट के ऊपर लाइट शाइन कर रहे हैं तो मतलब ऐसे फैलेगी लाइट, तो जो रेज दिखाई दे रही है आपको, ये ये इस तरह से फैलेंगी आफ्टर शाइनिंग दिस, मतलब यहाँ कोई सोर्स रखा हुआ है तो इससे जो इन्फॉर्मेशन जाएगी वैसे जाएगी। फिर रिफ्रैक्शन होगा और फिर फाइनली यहाँ पर इमेज बनेगी। तो बच्चों ये देख सकते हो कि हम एक सिस्टम मैट्रिक्स लिखेंगे और सिस्टम मैट्रिक्स के लिए मैंने बताया था कि सबसे पहले मतलब जो बिगिनिंग में होगा, बिगिनिंग में क्या है, ट्रांसलेशन है, तो ट्रांसलेशन को यहाँ लिखोगे वन ज़ीरो you and one. तो इसमें इंडेक्स, एयर का इंडेक्स वन है तो इसलिए हमने म्यू म्यू की वैल्यू वन रखी हुई है। तो राइट मोस्ट लिखेंगे, फिर रिफ्रैक्शन मैट्रिक्स लिखेंगे ट्रांसलेशन के बाद, ये लेंस के अंदर से ये लिख दी बच्चों हमने one zero minus P and one. और फिर फाइनली हम लिखेंगे बच्चों फिर से एक ट्रांसलेशन मैट्रिक्स जो लेंस से आई तक के लिए लिख रहे हैं बेसिकली। तो अल्टीमेटली हमारे पास ये मैट्रिक्स, अब पावर को जो है इनवर्स ऑफ फोकल लेंथ लिखते हैं, वन बाई एफ से रिप्लेस कर दिया है। तो जो हम मल्टीप्लिकेशन करेंगे रिवर्स ऑर्डर में, तो will start with multiplication of these two matrices and the this the, the multiplication of these two matrix will become a single matrix, and now this mat single matrix is multiplied with the another matrix. So ultimately we'll get this system matrix. और जो सिस्टम मैट्रिक्स बेसिकली क्या है, वो जो आउटपुट को इनपुट के साथ कोरिलेट करती है। तो हमने देखो लैम्डा टू वाई टू को लिख दिया है S times lambda one Y one column matrix. तो जब हम एक्सियल पॉइंट की बात करते हैं तो एक्सियल मतलब एक्सिस के ऊपर, तो देखो इस एक्सिस से डिस्टेंस तो ज़ीरो है ना इसका, तो इसलिए हमने वाई वन को ज़ीरो लिख दिया है। और वाई वन ज़ीरो है तो इट विल सो हैपन कि जो इमेज है वो भी Y two will also be on axial point. तो इन इन टर्म्स को हम यूज़ करेंगे सिस्टम मैट्रिक्स में। तो बच्चों सिस्टम मैट्रिक्स में अगर इसको यूज़ करेंगे तो लैम्डा टू वाई टू की जगह ज़ीरो रख दिया है, one minus U by F V plus U V by F plus U minus one by F minus V by F plus one, मतलब हमने इसमें वाई वन को ज़ीरो रख दिया है, वाई टू को भी ज़ीरो रख दिया है, लैम्डा वन एंड ज़ीरो। तो बच्चों इसमें से हम इस एलिमेंट को अगर निकालना चाहते हैं तो इस mat first row and first column का मल्टीप्लिकेशन है, ये आ गया हमारे पास।
इसी तरह से हम इस एलिमेंट को निकालना चाहते हैं ज़ीरो इक्वल टू, तो किस किस का मल्टीप्लिकेशन होगा, second row first column, second row first column. तो ये, ये एलिमेंट, ये इक्वेशन आ गया हमारे पास। तो अगर इस इक्वेशन को, सेकंड इक्वेशन को अगर मैं लिखूं, ऐसे भी लिख सकता हूं क्योंकि ये, ये ज़ीरो है, ये ज़ीरो है, और मुझे पता है कि lambda one is not equal to zero, क्योंकि देखो ये किसी एंगल पे है ना, तो इसमें अल्फा तो बन ही रहा है, तो lambda one is not zero, alpha is lambda times mu sine theta. तो हम लैम्डा वन अगर ज़ीरो नहीं है तो फिर ये जो क्वांटिटी है, ब्रैकेट वाली क्वांटिटी है, वो ज़ीरो होगी। जब ये ब्रैकेट वाली क्वांटिटी ज़ीरो है तो हम इसको ऐसे इक्वल टू ज़ीरो रख देंगे। तो बच्चों इसको हम रीराइट कर सकते हैं v plus u is equal to U V upon F, और फिर हमने इसको थ्रू आउट डिवाइड करना है you we के प्रोडक्ट से। तो देखो यहाँ पर वन बाई you बच जाएगा, यहाँ पर वन बाई we बच जाएगा और यहाँ पर वन बाई एफ बच जाएगा। और अब हम साइन कन्वेंशन यूज़ करेंगे। साइन कन्वेंशन क्या है कि जो हमारा ये जो लेंस है, इससे इसके पोल से इधर वाली टर्म्स जो हैं, क्वांटिटी जो, जो डिस्टेंसेस हैं वो नेगेटिव हैं, इससे इधर वाली पॉजिटिव है। तो हम यू को माइनस you से रिप्लेस कर देंगे बाय यूजिंग साइन कन्वेंशन। तो अल्टीमेटली हमारे पास ये फॉर्मूला आ गया one by F equal to one by V minus one by U. इसको बोलते हैं बच्चों Lens equation. ये एग्जाम में पूछा जा सकता है कि derive lens equation one by F is equal to one by V minus one by U. और वो जो फॉर्मूला होता है ना one by F is equal to mu minus one times one by R one minus one by R two, वो बच्चों लेंस मेकर फॉर्मूला है। Don't be confuse with between the lens equation and lens maker formula. और एक छोटा सा प्रॉब्लम है बच्चों कि अगर हम एक लेंस ना होके दो, दो लेंस का कॉम्बिनेशन ले लेते हैं कि एफ वन फोकल लेंथ है फर्स्ट की, एफ टू फोकल लेंथ है सेकंड की, एंड और उनके बीच का जो सेपरेशन है वो डी है। तो बच्चों इस प्रॉब्लम को भी हम सिस्टम मैट्रिक्स का यूज़ करके करेंगे। देखो यहाँ पर रिफ्रैक्ट ट्रांस मतलब रिफ्रैक्शन होगा, मतलब पहले कुछ है बाद में कुछ है, तो मतलब इसका एफ वन एफ टू के साथ इस असेंबली का अगर हमने एनालिसिस करना है तो एफ वन में रिफ्रैक्शन होगा, बीच में ट्रांसलेशन होगा डिस्टेंस डी तक, एफ टू में फिर से रिफ्रैक्शन होगा। तो बच्चों उल्टे ऑर्डर में लिखी जाती हैं, स्टार्ट करेंगे राइट मोस्ट से, ये उर्दू की तरह है बच्चों, राइट से स्टार्ट करोगे तो हम रिफ्रैक्शन मैट्रिक्स लिखेंगे एफ वन लेंस के लिए, ट्रांसलेशन मैट्रिक्स लिखेंगे डिस्टेंस डी के लिए, और फिर से हम रिफ्रैक्शन मैट्रिक्स लिखेंगे लेंस एफ टू के लिए। तो देखो बच्चों मैंने इसमें पावर पी की बजाय वन रिप्लेस कर दिया वन बाई एफ से, तो ये एक मैट्रिक्स लिख दी जो कि रिफ्रैक्शन मैट्रिक्स है फॉर एफ वन। फिर हमने लिख दिया translation matrix for distance D, index यहाँ पे वन है एयर का, और फिर से हमने लिख दिया है Refraction matrix for F two. तो अब इन दो मैट्रिसेस का एक एक मैट्रिक्स बना लेंगे प्रोडक्ट करके। तो हमने इसको राइट साइड से मल्टीप्लाई करते जाना है, मतलब इन दो का एक मैट्रिक्स बनेगा, फिर इससे मल्टीप्लाई होगा। तो देखो इन दो का एक मैट्रिक्स बन गया, ये एज it is है, और फिर फाइनली मल्टीप्लाई करके हमने ये इक्वेशन लिख दिया है, मैट्रिक्स लिख दिया बेसिकली। तो ये बेसिकली क्या है, एक सिस्टम मैट्रिक्स है। देखो इसको कोरिलेट करो ए बी सी डी और A and D first and last are negative, मतलब रिवर्स ऑर्डर में हमने जेड को लिखा हुआ है, स्टार्टिंग पॉइंट और एंड पॉइंट जो है नेगेटिव क्वांटिटीज है। तो इसमें बच्चों कनेक्ट करो, जो आपका जो ए क्वांटिटी है वो तो ये वाला है, तो इसको ए के इक्वल रख देंगे, ये रख दिया हमने, और नेगेटिव साइन हटा देंगे क्योंकि ए तो माइनस ए है, तो A will be negative of this. तो बच्चों ये बन गया वन बाई एफ, ए को हम वन बाई एफ से रिप्लेस कर देंगे क्योंकि हमें पता है ए क्वांटिटी जो है वन बाई एफ होता है, इनवर्स ऑफ फोकल लेंथ, ये हमने पहले पढ़ा है। और अल्टीमेटली हमारे पास ये फॉर्मूला आ गया one by F equal to one by F one plus one by F two minus D times F one into F two. तो बच्चों ये बन गया focal length of combined system, मतलब कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस से जो फोकल लेंथ आएगा वो ये आएगा। और इसमें डिस्टेंस को अगर आप जीरो कर दोगे तो simply one by F one plus one by F two, मतलब ये क्या बन गया बच्चों, जैसे रेजिस्टेंस सीरीज में सीधे जुड़ते हैं, कैपेसिटेंस वो वाले, वो वाला कनेक्शन अगर देखना चाहो तो मतलब फोकल लेंथ जो आएगी, मतलब फोकल लेंथ का इनवर्स पावर होता है, तो पावर जो है लीनियरली ऐड हो जाएगी, पावर टोटल पावर जो होगी P one plus P two अगर डिस्टेंस जीरो है तो। तो ये एग्जाम में पूछा जाता है बच्चों। कोई भी दिक्कत है बच्चों आप पूछ सकते हो इसमें। और आपने अपने हैंडमेड प्रैक्टिस भेजना है, मतलब आपने एक्चुअल में बुक से कॉपी करके मत भेजना क्योंकि उस, उसको मैं मतलब अटेंडेंस में प्रेजेंट कंसिडर नहीं करूँगा। आपने मुझे व्हाट्सएप पर, व्हाट्सएप ग्रुप पर अपने हैंडमेड, मतलब जो रफ वर्क जो होता है ना, जैसे कि हाँ स्टेप बाय स्टेप ये अपने आप किया है, उसी को प्रेजेंट कंसिडर किया जाएगा, बाकी को नहीं। Thank you बच्चों। और आगे हम थोड़ा एक आध न्यूमेरिकल अगर ज़रूरी हुआ तो वो भी करेंगे। Okay, all the best.